हेलो दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले Sharjah C B F S T twenty की मैच है KAB vs SAL की। इसकी तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम हम देखेंगे, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग जरूर जीत सकते हैं। जैसे कि मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया है, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक यहाँ पे टीम नहीं बनाई तो आपको क्रिएटर टीम पर क्लिक करनी होगी, लेकिन मैं ऑलरेडी टेन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाऊंगा किस किस को आपको लेना, किसको नहीं लेना, आखिर में किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। माई टीम पर क्लिक कर लेते हैं। पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। सबसे पहले टीम में हमारे पास देख सकते हैं दोस्तों कुल मिला के चार कीपर है और चारों ने अभी तक प्लेइंग इलेवन में खेले हैं, लेकिन हम इसमें से चार को नहीं लेंगे, तीन ही को लेंगे। पहले टीम में तो मैं सिर्फ एल सिंह के साथ जा रहा हूँ, बाकी किसी और कीपर के साथ मैं नहीं जा रहा हूँ। बैटिंग के सेक्शन पे चलते हैं तो यहाँ पे तीन बल्लेबाजों को मैंने लिया है, एम न्यूटन को ले लिया है, एम फेराजुद्दीन को यहाँ पे शामिल कर लिया है, जैसे कि इनका परफॉर्मेंस काफ़ी ज़बरदस्त रहा है अभी तक। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है फर्नांडीज को इस टीम में शामिल कर लिया, ए फर्नांडीज को इस टीम में शामिल कर लिया है। तीनों के तीनों बढ़िया बैट्समैन है दोस्तों, ज़रूर आप इन तीनों को अगर लेंगे तो आपको अच्छा खासा फ़ायदा हो सकता है। तो अब इसके बाद ऑलराउंडर्स के सेक्शन पे चलते हैं तो यहाँ पे भी मैंने चार ऑलराउंडर्स को यहाँ पे शामिल कर लिया है। एम वैन वैक को लिया है, उसके बाद ए हयात को इस टीम में ले लिया, आर खान को भी लिया है और आर गो को इस टीम में शामिल कर लिया। तो इस तरह से चार ऑलराउंडर्स को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है और एक ऑलराउंडर मतलब अच्छे खासे, लेकिन अभी फ़िलहाल मैं इस टीम में नहीं, उनको अगले टीम दोनों टीमों में ज़रूर चेंज करने की कोशिश करूंगा। चलिए गेंदबाजी की बात कर लेते तो यहाँ पे देख सकते कि मैयप्पन को तो इस टीम में लेना ही है, हर टीम में करीब करीब लेना है दोस्तों। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास कुल मिला के एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा दोस्तों आपको कि कुल मिला के चार ही ऐसे गेंदबाज है जो लास्ट मैच में प्लेइंग इलेवन में शामिल हुए थे, तो उनमें से हमें हर टीम में तीन को चूज़ करना है। तो इस वजह से यहाँ पे के मय्यप्पन तो हर टीम में रहेंगे दोस्तों, क्योंकि इनका परफॉर्मेंस सबसे बढ़िया है इस टीम इस टीम में। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं यू रहमान को भी हर टीम में लेंगे दोस्तों, और ए ओ अली को मैंने इस टीम में लिया है। तीन हमारे गेंदबाज अच्छे खासे हो चुके हो चुके, हालांकि एक ने परफॉर्मेंस अभी तक अच्छा नहीं किया है, फिर भी हम अभी उनको लेने पे मजबूर है, क्योंकि चौथे जो गेंदबाज है जैसे कि मैंने आपको बताया कि वो है आर मुखर्जी, वो तो उनसे भी मतलब ख़राब परफॉर्मेंस है उनका। तो चलिए दोस्तों कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे और देख लेंगे कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं। तो सबसे पहले टीम का कैप्टन मैंने ऑफकोर्स आप सबको पता ही होगा एम फेराजुद्दीन को मैंने इस टीम का कैप्टन बनाया है। वाइस कैप्टन की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों के मयप्पन के साथ मैं जा रहा हूँ एज अ वाइस कैप्टन। इनका भी परफॉर्मेंस अच्छा रहा है गेंदबाजी में, तो ज़रूर आप इनको ले सकते हैं एज अ वाइस कैप्टन, इनको चेंज कर सकते हैं। अब हमको टीम प्रीव्यू करना है एक बार। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कीपिंग में मेरे पास एल सिंह है, इसके अलावा कोई कीपर मैंने नहीं लिया है। अगर बैटिंग की बात करें तो तीन ही बल्लेबाजों को मैंने लिया है, क्योंकि ऑलराउंडर मुझे चार चाहिए थे यहाँ पे, क्योंकि ऑलराउंडर आपको ज़्यादा पॉइंट दे सकते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं बैटिंग में कौन से प्लेयर मैंने लिए। ए फर्नांडिस को इस टीम में लिया है, एन एम निटॉन को लिया है, उसके बाद एम फेराजुद्दीन को इस टीम में शामिल कर लिया है। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो देख सकते हैं दोस्तों ए हयात को लिया है, आर खान को लिया है, आर गो को लिया है और एम वैन वैक को इस टीम में शामिल कर लिया है। अगर गेंदबाजी की बात करें तो मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि तीन ऐसे चार ही गेंदबाज है दोस्तों जो पिछले टीम मैच में प्लेइंग इलेवन में शामिल थे और उसमें से ही तीन को हमने चूज़ करना है। तो मैंने इस बार के मयप्पन को चूज़ किया है, यू रहमान को चूज़ किया है और ओ अली को चूज़ किया है। तो मयप्पन और यू रहमान को तो हमें चूज़ करना ही होगा, उसके अलावा जो तीसरे गेंदबाज है वो हम ज़रूर चेंज करेंगे। तो दे ऐसा नहीं कि दोस्तों आपको ही ये यहाँ पे नुकसान होने वाला है, सभी को इन चारों में से ही किसी तीन को लेना होगा, नहीं तो काफ़ी रिस्की साबित हो सकता है तो अगर कुछ कोई दूसरा लेंगे तो। तो काफ़ी अच्छी टीम बन चुके हैं दोस्तों। ज़रूर हमको इस टीम में कैप्टन और वाइस कैप्टन अच्छे सिलेक्ट कर लिए। देख सकते हैं के एम फेराजुद्दीन को मैंने यहाँ पे कैप्टन बनाया है और वाइस कैप्टन की बात करें तो के मयप्पन को इस टीम का वाइस कैप्टन चूज़ किया है। एक काफ़ी बढ़िया बैटिंग कर रहा है और अच्छे खासे फॉर्म में है और अगर फॉर्म का फ़ायदा उठाना है तो उनको कैप्टन बनाना ज़रूरी है। और एक काफ़ी अच्छी गेंदबाजी कर रहा है और अगर इनके गेंदबाजी का फ़ायदा उठाना है तो उनको वाइस कैप्टन या कैप्टन ज़रूर बनाना है। काफ़ी अच्छे विकेटें ले रहे हैं दोस्तों, एक और एक अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से रन बना रहे हैं। तो दोनों को अगर कैप्टन और वाइस कैप्टन बना दे तो काफ़ी बढ़िया कॉम्बिनेशन हो रहा है दोस्तों। तो ज़रूर आप इस तरह से कर सकते हैं, इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं। तो कुल मिला के काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है। यह इस टीम को आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। यहाँ पे चार ऑलराउंडर्स है दोस्तों, दोनों चारों के चारों डबल पॉइंट देंगे बैटिंग और बॉलिंग में। और वही अच्छे खासे बैट्समैन है, अच्छे खासे कीपर को भी हमने सिलेक्ट कर लिया है और काफ़ी अच्छे बॉलर भी हमारे पास है। तो इस तरह से ये टीम काफ़ी बढ़िया बन चुके हैं। ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए सिलेक्ट करेंगे तो बेटर है। चलिए दोस्तों इस टीम को क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ।
तो जैसे कि पहले ही मैंने बताया कि मैं कीपिंग में अगले दो टीमों में ज़रूर चेंज करूंगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं जे क्रुजेर को इस टीम में शामिल कर लिया है। इसके अलावा एल सिंह को ना किसी को दूसरे को मैंने इस टीम में शामिल किया है, क्योंकि मुझे लगता नहीं कि यहाँ पे ये तीनों जो चारों कीपर है इनको साथ में लेने की से कुछ आ, मतलब अच्छा हो सकता है। तो यहाँ पे मैंने एक ही कीपर को लिया है। बैटिंग में मुझे ज़्यादा ऑप्शन चाहिए थे इस बार, तो इस बार मैंने बैटिंग में चार बल्लेबाजों को लिया है। डब्लू जट को लिया है इस बार, उसके बाद के मशरूफ़ को भी ले लिया है, ऑफकोर्स एम फेराजुद्दीन तो रहेंगे ही हमारे पास, उसके बाद ऑफकोर्स एम फर्नांडिस ए फर्नांडिस भी रहेंगे ही दोस्तों। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे दो चेंजेस कर लिए। हालांकि पिछले टीम में एक ही बैट्समैन था, इस बार माफ़ कीजिएगा एक ही नहीं तीन ही बैट्समैन थे, लेकिन इस बार चार बैट्समैन को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो, आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो ऑफकोर्स चार बल्लेबाज लेने के बाद तीन ही ऑलराउंडर हमारे पास, तीन ही ऑप्शन बचते हैं, जिसमें से मैंने आर खान और जी गो आर गो को तो रखा ही है, लेकिन एफ नवाज को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। पिछले टीम में हम इनको शामिल नहीं कर पाए थे, मैंने चार ऑलराउंडर्स को शामिल किया था तो, लेकिन फिर भी हमने इनको नहीं लिया था क्योंकि मुझे लगता है कि पहले टीम में चार ऑलराउंडर जो हमने हटके सोचे थे वो भी अच्छे हैं, और यहाँ पे भी हमने जो ऑलराउंडर्स लिखे हैं वो भी काफ़ी अच्छे हैं। तो आपको दोनों तरफ अच्छा फ़ायदा हो, इसीलिए मैंने ऐसा किया था। चलिए दोस्तों बॉलिंग बॉलिंग की बात कर लेते हैं। तो वैसे जैसे कि मैंने पहले ही बताया, चार गेंदबाजों में से तीन को चूज़ करना है, के मैयप्पन तो रहेंगे ही हमारे पास, उसके अलावा आप यू रहमान भी रहेंगे, लेकिन यहाँ पे मैंने आर मुखर्जी को चूज़ कर लिया है। जी हाँ दोस्तों, इनको भी एक आध टीम में चूज़ करना बनता है दोस्तों, क्योंकि अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करे और हम इनको चूज़ ना करें तो हमें नुकसान हो सकता है, और ये भी अच्छे खासे गेंदबाज है, तो ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं। चलिए दोस्तों कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो इस टीम का कैप्टन जैसे कि आप देख पा रहे हैं, मैंने यहाँ पे एफ नवा, नवाज को बनाया। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी बढ़िया है ऑलराउंडर, तो ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं। एज अ कैप्टन ज़रूर इनको चूज़ कर सकते हैं। वही वाइस कैप्टन मैंने आर खान को बनाया, ये भी बढ़िया प्लेयर है और अच्छे खासे बैटिंग और बॉलिंग कर सकते हैं। चलिए दोस्तों टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। अगर बात करें तो टीम में मैंने यहाँ पे कीपिंग में चेंज कर लिया है, जी क्रुजेर को इस टीम में शामिल कर लिया है। अगर बात करते हैं बल्लेबाजी की, गे बैटिंग, तो आप देख सकते हैं मेरे पास चार बल्लेबाज है, पिछले टीम में चार ऑलराउंडर्स थे, इस टीम में चार बल्लेबाजों को मैंने शामिल कर लिया है। तो एफ फर्नांडिस है, के मशरूफ है और जब डब्ल्यू जट को इस टीम में शामिल कर लिया और एम फैराजुद्दीन को भी मैंने इस टीम में ले लिया। अगर बात करते हैं ऑलराउंडर्स की, तो यहाँ पे मैंने दो चेंजेस कर लिए। एफ नवाज को मुझे पिछले टीम में लेना था पर मैं नहीं ले पाया था, आ, लेकिन इस टीम में मैं ज़रूर ले रहा हूँ उनको, आर खान को ले रहा हूँ और जी आर गो को इस टीम में लिया है। तो ज़रूर आप इस तरह से तीनों को ले सकते हैं, काफ़ी बढ़िया है तीनों, ज़रूर आप इन तीनों को भी इस टीम में लेंगे तो फ़ायदा हो सकता है। गेंदबाजी की बात करें तो ऑफकोर्स इस बार मेरे पास तीन गेंदबाज है, फिर से केमैयप्पन तो है, यू रहमान को भी लिया है और आर मुखर्जी को इस टीम में शामिल कर लिया है। तो ये भी काफ़ी अच्छी और संतुलित टीम लग रही है दोस्तों। तो मैं ज़रूर कहूँगा इस टीम को भी आपको ग्रैंड लीग के लिए सिलेक्ट करना है। ये टीम सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके वेस्ट कर देंगे आप इस टीम को। तो ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो बेटर है, और आप इसे स्मॉल लीग के लिए ना ही यूज़ करें तो अच्छा रहेगा। तो काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है। इस टीम के कैप्टन और वाइस कैप्टन भी हमने बढ़िया सिलेक्ट कर लिए, जैसे कि एफ नवाज को कैप्टन और आर खान को वाइस कैप्टन। दोनों के दोनों ऑलराउंडर है दोस्तों, और दोनों के दोनों अच्छे पॉइंट देंगे हमें बैटिंग और बॉलिंग में, तो हमें ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है, डबल पॉइंट हमें मिलने वाले। तो इस वजह से इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है आपके लिए। तो इसीलिए मैंने इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट मिले, आप ग्रैंड लीग जीत सके या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग ज़रूर कर सके। तो कुल मिला के काफ़ी अच्छी टीम बन चुकी है। फिर से आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके वेस्ट मत कीजिएगा, क्योंकि ये टीम ज़्यादा बढ़िया लग रही है, ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा बेटर टीम लग रही है। तो इस टीम को क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तीसरी और आखिरी टीम में मैंने फिर से कीपिंग में चेंज कर लिया है, ए वालथापा को इस टीम में शामिल कर लिया। अगर आप चाहे तो एल सिंह या जे क्रुजेर को, इन दोनों को भी इस टीम में शामिल कर सकते हैं इनके साथ, लेकिन मैं इनके साथ ही रहने वाला हूँ, एक ही कीपर के साथ जाने वाला हूँ। मुझे आज नहीं लग रहा है कि दो कीपर साथ में लेने चाहिए। आप करना चाहे तो ज़रूर कर सकते हैं, दो कीपर या तीन कीपर के भी साथ एक टीम आप बना सकते हैं। चलिए दोस्तों, बैटिंग की अगर बात करें तो फिर से चार बल्लेबाजों को लिया है। इस बार एम न्यूटन को वापस शामिल कर लिया है। उसके बाद एम फेराजुद्दीन तो है ही दोस्तों हमारे पास। उसके बाद इस बार टी अली को मैंने शामिल कर लिया है। पिछले दोनों टीमों में हम इनको शामिल नहीं कर पाए थे और ये भी अच्छे खासे बैट्समैन है दोस्तों, ज़रूर आपको अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं, तो ज़रूर आप इनको लीजिए दोस्तों, और आप लेंगे तो आपको फ़ायदा ही होगा। अगर बात करें तो तीसरे चौथे जो बल्लेबाज है एस रामकृष्णा, इनको भी हम नहीं ले पाए थे अब तक, तो यहाँ पे इनको भी कम से कम एक टीम में लेना ज़रूरी है दोस्तों। अच्छे खासे बैट्समैन है, हाँ परफॉर्मेंस थोड़ा डाउन ज़रूर है, लेकिन बैटिंग काफ़ी अच्छी कर सकते हैं, तो ज़रूर कम से कम एक जगह पे लीजिए, आपके ट्रंप कार्ड साबित हो सकते हैं। इसीलिए मैंने इनको यहाँ पे शामिल कर लिया। अगर बैट ऑलराउंडर्स की बात करें तो फिर से चार बैट्समैन लेने के जैसे तीन ही ऑलराउंडर मेरे पास रहेंगे। जैसे कि आप देख पा रहे हैं आर खान और आर गो तो है ही हमारे पास, लेकिन तीसरे जो ऑलराउंडर है यहाँ पे मैंने चेंज कर लिया, ए राठौड़ को शामिल कर लिया है। ये भी अच्छे खासे बैटिंग और बॉलिंग कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इनको भी ले सकते हैं, इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। चलिए दोस्तों, अगर गेंदबाजी की बात करें तो गेंदबाजी में के मय्यप्पन और यहाँ पे हमारे पास यू रहमान तो रहने वाले हैं, लेकिन इस बार फिर से ओ अली को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। तो ये भी तीनों अच्छे खासे बल्ले गेंदबाज है, तो हमने पहले भी लिया था इन तीनों को, तो इस टीम में भी उसी तरह से लेंगे। तो हमारी पहली टीम अच्छी, तीसरी टीम अच्छी खासी बन चुकी है दोस्तों। हालांकि मुझे ज़रूर लगता है कि अगर आप चाहे तो यहाँ पे न्यूटन को अगर बल्लेबाजी में न्यूटन को अगर ड्रॉप कर दे और ऑलराउंडर्स में आकर आप यहाँ पे एफ नवाज को शामिल कर सकते हैं, तो इस तरह से भी एक टीम अच्छी खासी बन सकती है दोस्तों। अगर ये चार भी ऑलराउंडर लेंगे तो भी ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। तो अभी फ़िलहाल मैं इसी तरह से रखता हूँ। आपको न्यूटन को लेना तो आपको किसी ना किसी को निकाल ड्रॉप करना होगा और फिर न्यूटन को ले सकते हैं, लेकिन मैं अभी इसी तरह से रहने देता हूँ ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो मैंने इस टीम का कैप्टन जैसे कि आप देख पा रहे आर गो को अभी तक कहीं भी कुछ भी नहीं बनाया था हमने, तो इसीलिए मैंने इनको यहाँ पे कैप्टन बना लिया है। और वाइस कैप्टन की अगर बात करें तो मैंने यहाँ पे यू रहमान को वाइस कैप्टन बनाया है। जी हाँ दोस्तों, इनको भी कहीं ना कहीं वाइस कैप्टन बनाना बनता है दोस्तों। ये भी अच्छे खासे गेंदबाज है, तो ज़रूर आप इनको भी बना सकते हैं, इनको भी अच्छा खासा ये पॉइंट आपको दे सकते हैं। चलिए टीम प्रयोग करा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मेरे पास कीपिंग में एक ही ऑप्शन है, ए वालथापा, उसके अलावा किसी और को मैंने नहीं लिया है। उसके बाद अगर बात करें तो टी अली, एम फराजुद्दीन और एस रामकृष्णन को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। अगर बात करते हैं ऑलराउंडर में, मैंने आखिरी समय पर एक ऑलराउंडर बढ़ा लिया है दोस्तों। पहले मैं चार ही बल्लेबाजों के साथ जाने वाला था, तो यहाँ पे एफ नवाज, आर खान, उसके बाद आर गो और ए राठौड़, इस तरह से चार ऑलराउंडर के साथ मैं जा रहा हूँ दोस्तों। चारों ने चारों में से तीनों ने काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया है, तो ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं। एक ने थोड़ा ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया तो ज़रूर उनको भी आप शामिल कर सकते हैं। उसके बाद गेंदबाजी में मेरे पास ऑफकोर्स तीन गेंदबाज है, मय्यप्पन है, यू रहमान है और ए अली, ओ अली को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। तो दोस्तों आपको एक ज़रूर चीज़ बताना चाहूँगा, यहाँ पे मैंने दो प्लेयर्स जो है यहाँ पे आपको हाईलाइट ज़रूर करके दिखा रहा हूँ मैं। ये दो प्लेयर राठौड़ और एस कृष्णन रामकृष्णन को इसीलिए लिया है क्योंकि ये हमारे ट्रम्प कार्ड साबित हो सकते हैं। ये अगर अच्छी बल्लेबाजी कर लेते हैं या फिर अच्छी गेंदबाजी कर लेते हैं, क्योंकि एक बल्लेबाज है और एक ऑलराउंडर है, तो ये दोनों अगर अच्छा परफॉर्मेंस कर लेते तो हमें ग्रैंड लीग जिता सकते हैं दोस्तों। ये हमारे ट्रम्प कार्ड साबित हो सकते हैं, तो ज़रूर आप इन दोनों को एक टीम में कम से कम लीजिए, साथ में लीजिए दोस्तों, ताकि एक भी काम कर जाए आपका। खोटा सिक्का कह के आप इनको ले लीजिए और एक भी काम कर जाए तो आपको ग्रैंड लीग जिता सकता है या फिर आपको ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग तो ज़रूर कर सकता है। तो इसीलिए मैंने ये दोनों प्लेयरों को यहाँ पे लिया है दोस्तों, ताकि ये हटके किया है मैंने, काफ़ी कम लोगों ने इनको लिया होगा। तो आप अगर इनको लेंगे तो आप ज़रूर इन पर काफ़ी आपको फ़ायदा हो सकता है और या फिर आपके ये लीग डूब भी सकती है, लेकिन फ़ायदा होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे दोस्तों, क्योंकि दो में से एक प्लेयर कम से कम काम कर जाएगा, मुझे ऐसा लगता है। तो चलिए दोस्तों, कैप्टन और वाइस कैप्टन की फिर से बात करें तो आरगो को कैप्टन बनाया, वही वाइस कैप्टन यू रहमान को बनाया। इन दोनों को अभी तक कहीं भी कुछ भी नहीं बनाया था, मतलब कैप्टन भी नहीं बनाया था और वाइस कैप्टन भी नहीं बनाया था। तो इस टीम में मैंने इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना लिया है दोस्तों। तो ज़रूर आप इन इस तरह से कर सकते हैं, इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं। चलिए दोस्तों, एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि आप यहाँ पे मैंने ए पहली टीम में के मय्यप्पम को वाइस कैप्टन ज़रूर बनाया था, आप सबको याद होगा। लेकिन मैं एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि यहाँ इनको कहीं ना कहीं एक जगह पे कैप्टन भी ज़रूर बनाइएगा दोस्तों। कंसिस्टेंसी काफ़ी अच्छी रही है, गेंदबाजी अच्छी कर रहे हैं, विकेटें भी मिल रही है, तो ज़रूर कहीं ना कहीं कैप्टन भी बनाइएगा दोस्तों, आपको फ़ायदा होगा। और अगर आप चाहे तो इस टीम को मैं क्लोज करके दिखाता हूँ कि अगर आप चाहे तो तीनों कीपर को अगर एक टीम में लेते हैं तो थोड़ा मुश्किल है दोस्तों। ज़रूर मैं कोशिश करूँगा कि उस तरह से एक टीम बना के फाइनल टीम में आपको जब लाइन ऑफ आउट होती है तब दिखाऊंगा, तो इस तरह से भी आप ज़रूर कर सकते हैं। पर ये तीनों टीमों भी काफ़ी बढ़िया बनी है दोस्तों, और उन तीनों टीमों में से अगर आपको कुछ चेंजेस करने हैं या फिर आप ग्रैंड लीग या फिर आप कैप्टन और वाइस कैप्टन चेंज करना चाहते हैं तो ज़रूर कर सकते हैं। लेकिन मैं अभी इसी तरह से रखूँगा, मुझे लगता है ये तीनों टीम में काफ़ी अच्छी बनी है, खास बनी है। तो I hope आपको भी ये वीडियो और ये तीनों टीमें पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कर दीजिए, और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लीजिए, और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, गुड बाय।